बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में आपको कोरोना वायरस के बारे में अब तक जो तमाम तफसीलात मालूम हो चुकी हैं वो फ़राहम की जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि आपको मज़ीद आने वाली वीडियो मिल सकें। तो चलें शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कोरोना वायरस क्या है? कोरोना वायरस एक बड़ी वायरसेस फैमिली है और ये ज़ूनोटिक हैं, यानी जानवरों और इंसानों के माबैन फैलते हैं। जानवरों और परिंदों में बीमारियों की वजह हैं। आम तौर पर चमगादड़ और बिल्लियों को मुतासिर करते हैं। बाज़ औक़ात कोरोना वायरस में इर्तिक़ाई तब्दीलियाँ आती हैं और ये इंसानों में इन्फेक्शन करते हैं। इसके सेवन स्ट्रेन्स इंसानों को इन्फेक्ट करते हैं। इंसानों में मोहलिक इन्फेक्शन की हालिया तीन मिसालें novel कोरोना वायरस, सार्स और मर्स हैं। इंसानों में कोरोना वायरस सांस की बीमारियों के लगने का सबब बनता है, जो आम तौर पर फ्लू और बाज़ औक़ात शदीद सांस की बीमारी होती है और सार्स और मर्स जैसे इकसाम मोहलिक हो सकते हैं। novel कोरोना वायरस, जिसको चाइना कोरोना वायरस भी कहा जा रहा है और बाज़ औक़ात वुहान कोरोना वायरस कहा जाता है, ये एक नया किस्म है। इंसानों में इसकी पहले शनाख्त नहीं की गई थी। वुहान हुबेई चाइना में हुक्काम की तरफ से पहले शनाख्त किया गया। इस वायरस की बहुत सी खसूसियात को अभी तक नहीं समझा जा सकता। यही वजह है कि हेल्थ ऑफिशियल्स इसे इस कदर संजीदगी से ले रहे हैं। novel कोरोना वायरस की साख्त क्या है? जीनोमिक तसलसल से ये ज़ाहिर होता है कि ये सिंगल आरएनए वायरस है। कोरोना वायरस का नाम इनकी सतह पर ताज की तरह के स्पाइक्स के लिए नामज़द किया गया है। ये novel कोरोना वायरस का क्रॉस सेक्शन है जिसमें स्पाइक्स आप देख सकते हैं और spring like structure RNA है। Novel corona virus incubation period. Incubation period वो पीरियड है जब वायरस जिस्म में एंटर होने से लेकर इलामात के ज़ाहिर होने तक का जो टाइम पीरियड है, और ये दो से चौदह दिन novel कोरोना वायरस के लिए है। इंक्यूबेशन के दौरान, इंक्यूबेशन पीरियड के दौरान में भी ये वायरस मुतअद्दी है। एक शख्स की तबीयत फ़िलहाल ठीक है, लेकिन फिर भी वो ये वायरस फैलाने की वजह हो सकता है।
ये किस तरह फैलता है? ये एक मुतअद्दी वायरस है। इंसान से इंसान में वायरस की मुंतकली की तस्दीक हो गई है। ये कम से कम पाँच दिन तक सतह पर रहता है। इसकी अलामात क्या हैं? सबसे पहले फ्लू फ्लू की तरह की अलामात महसूस होती हैं। अठानवे परसेंट में बुखार, छिहत्तर परसेंट में खांसी, चवालीस परसेंट में थकावट, अट्ठाईस परसेंट में बलगम, आठ परसेंट में सर दर्द, पाँच परसेंट में बलगम में खून, तीन परसेंट में इसहाल यानी दस्त और पचपन परसेंट में सांस का फूलना। कोरोना वायरस से मुतासरा ज़्यादातर मरीज़ मर्द हैं और आधे से कम मरीज़ों को ज़ियाबितस, हाई ब्लड प्रेशर, दिल की बीमारियाँ जैसी बुनियादी बीमारियाँ थीं। अब तक की मालूमात से पता चलता है कि उम्र रसीदा बालिग अफराद और पहले से मौजूद सेहत की ख़राबी या कमज़ोर मुदाफ़ियती निज़ाम के हामिल अफराद में शदीद बीमारी का ख़तरा बढ़ सकता है। बीमारी कितने दिनों में बढ़ती है? बीमारी के आगाज़ से लेकर सांस में तकलीफ़ का आगाज़ आठ दिन। पहले अस्पताल में दाखिले तक का आम वक्त सात दिन। इलामात के आगाज़ से लेकर मैकेनिकल वेंटिलेशन तक का वक्त दस से ग्यारह दिन था। ल्यूकोपीनिया, लिम्फोपीनिया जो कि लैब फाइंडिंग्स हैं। इस बीमारी की क्या पेचीदगियाँ हैं? नमोनिया, शदीद सांस की तकलीफ़, दिल को इंजरी करने का बायस हो सकता है, सानवी इन्फेक्शन, गुर्दे फेल हो सकते हैं और तीन परसेंट में मौत का बायस बनता है। क्या इलाज किया जा सकता है? फ़िलहाल कोई ख़ास इलाज दस्तयाब नहीं है। बुनियादी तौर पर इलामात के मुताबिक इलाज किया जा रहा है, जैसे बुखार, थकावट, खुश्क खांसी, सांस की तकलीफ़ या नमोनिया और गुर्दे फेल का इलाज। इस सूरत में काफ़ी मिकदार में पानी पीना चाहिए और जूसेस का इस्तेमाल करना है। अच्छी ग़िज़ाइयत और विटामिन, ख़ास तौर पर विटामिन सी और डी का इस्तेमाल है। खून में ऑक्सीजन की कमी के लिए मरीज़ को ऑक्सीजन दी जाती है। कोई मखसूस एंटीवायरल दवाई नहीं है। अभी तक कोई वैक्सीन नहीं है। फ़आल तौर पर तहकीक हो रही है। अभी तक जो इलाज आजमाए जा रहे हैं, चीनी मरकज़ बराए अमराज काबू और रोकथाम C C D C corona virus से मुतल्लिक नमूनिया के इलाज में पहले से मौजूद नमूनिया की अद्वियात ट्रायल के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। मौजूदा एंटीवायरल्स का मुतालिया किया जा रहा है, जिसमें प्रोटीएज़ इनहिबिटर्स हैं। पहले शनाख्त शुदा मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ भी ज़ेर तफ्तीश हैं।
हिफाजती तदाबीर। इन्फेक्शन की रोकथाम का बेहतरीन तरीका ये है कि इस वायरस से बचें। अपने हाथों को बार बार साबुन और पानी से कम से कम 20 सेकंड तक धोएं। अगर साबुन और पानी दस्तयाब नहीं है तो अल्कोहल वाला हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें। जब आप हाथ धो सकते हों तो सिर्फ हैंड सैनिटाइज़र पर भरोसा मत करें। गंदे हाथों से अपनी आँखों, नाक और मुंह को छूने से गुरेज़ करें। बीमार लोगों से करीबी राब्ते से गुरेज़ करें। जो लोग बीमार हों वो घर में ही रहें। अपनी खांसी को ढांपें या किसी टिश्यू में खा खांसें या टिश्यू में छींक लें, फिर उस टिश्यू को कूड़ेदान में फेंक दें। बार बार छूने वाली अशिया और सतहों को साफ़ और जरासीम कुश सोल्यूशन से साफ़ करें। ये रोज़मर्रा की आदतें हैं जो मुतअद्दिद वायरसों के फैलाव को रोकने में मदद करेंगी। अगर मुमकिन हो तो घर में ही रहें। पब्लिक बसों, जहाज़ और पब्लिक मुकामात पर गैर ज़रूरी जाना और सफ़र करने से गुरेज़ करें। इलामती मरीज़ और मुमकिना कैरियर उनसे राब्ते में गुरेज़ करें। कैरियर से मुराद कोई भी वो शख्स है जिसके जिस्म में वायरस जा चुका हो। जिनको कैरियर से राब्ते राब्ता होने की इलामात या शुबहात हों तो डॉक्टर के पास जाएं। हर एक के लिए मास्क पहनना ज़रूरी नहीं है। क्या मास्क पहनना मददगार है? दो तरह के मास्क आप देख सकते होंगे टीवी पर भी और लोगों ने, बाज़ लोगों ने पहने भी हुए हैं, जिसमें सर्जिकल मास्क है, N ninety five medical mask है। सर्जिकल मास्क मददगार है लेकिन मुकम्मल तौर पर नहीं, क्योंकि ये लीकी होता है और ये वायरस के दाखिले को नहीं रोक सकता। कैरियर्स और या मरीज़ों के लिए मास्क पहनना दूसरों में इन्फेक्शन फैलाने से महफूज रखता है। N ninety five medical mask जो वायरस से बचने में मदद करता है, सिर्फ तिब्बी अफराद के लिए ही तजवीज़ किया जाता है। जनवरी बीस हज़ार बीस में मुतअद्दिद तंजीमों और इदारों ने नए कोरोना वायरस के लिए वैक्सीन तैयार करने पर काम शुरू कर दिया है, जो कि चीन में, मैसाचुसेट्स, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा में इस पर काम हो रहा है। ट्रैवल एडवाइजरी क्या है? सीडीसी ने चीन के गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज़ करने की सिफारिश की है। अगर सफ़र करना हो तो बीमार लोगों से राब्ते से गुरेज़ करें। अपने डॉक्टर के साथ चीन के सफ़र पर मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। सेहत से मुताल्लिक बुनियादी मसाइल वाले बूढ़े, बालिग अफराद और मुसाफिरों को ज़्यादा शदीद बीमारी का ख़तरा हो सकता है। जानवरों, ज़िंदा हों या मुर्दा, जानवरों की मंडियों और जानवरों से आने वाली मसनूआत जैसे बग़ैर पका हुआ गोश्त, उससे परहेज़ करें।
बार बार साबुन और पानी से कम अज़ कम बीस सेकंड तक हाथ धोएं। अगर पानी और साबुन मयस्सर नहीं है तो अल्कोहल पर मबनी हैंड सैनिटाइज़र पर इस्त, का इस्तेमाल करें। वायरस वाले इलाकों से वापस आने वालों के लिए क्या हदायत हैं? पिछले चौदह दिनों में जो लोग चीन में थे और उनको बुखार, खांसी या सांस लेने में दुश्वारी से बीमारी महसूस करते हों तो फौरी तिब्बी इमदाद की तलाश करना होगी। डॉक्टर्स के दफ्तर या इमरजेंसी रूम जाने से पहले ऐसे अफराद को चाहिए कि वो पहले फ़ोन करके हालिया सफ़र और अलामात के बारे में बताएं ताकि वो अपनी ज़रूरी एहतियाती तदाबीर कर सकें। अगर किसी में अलामात हैं तो उसको ख़ुद दूसरों से अलग रखना ख़ुद को दूसरों से अलग रखना चाहिए और अगर अलामात नहीं हैं तो फिर भी चौदह दिन तक दूसरों के साथ राब्ते से गुरेज़ करें। जैसा कि पहले ज़िक्र किया गया है, तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। तीस जनवरी बीस हज़ार बीस को W H O World Health Organization ने ऐलान कर दिया है कि novel कोरोना वायरस एक आलमी पेंडेमिक है और एक आलमी इमरजेंसी है। तो ये थी अब तक की तमाम तफसीलात novel कोरोना वायरस के बारे में। अगली वीडियो में डब्ल्यू एच ओ की तरफ से हिफाजती तदाबीर को तफसीलन बताया जाएगा। उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। शुक्रिया और खुदा हाफिज़।